A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। शिक्षक बहाली की प्रक्रिया से पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पर बिहार के एक ऐसे एग्ज़ाम की जो कि आज 22 जुलाई को इसका MAINS EXAM होने जा रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं बिहार एसएससी सीजीएल थर्ड की, जहाँ पे आज इसका MAINS EXAM है। आज 22 जुलाई है दोस्तों। आपको जिन भी छात्रों का यहाँ चयन हो पाया है MAINS EXAM के लिए, उनको बहुत सारी शुभकामनाएँ हैं। अच्छे से जाके एग्ज़ाम दीजिए। और देखिए, टारगेट जो रखिएगा नंबर ऑफ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का, वो लगभग 135 से लेकर 140 क्वेश्चन का टारगेट रखिएगा कि आप एक्यूरेसी वहाँ दर्शा सकें, दर्शा सकें। एक्यूरेसी मतलब सही सही प्रश्नों का उत्तर देने का कोशिश कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव मार्किंग भी है और निगेटिव मार्किंग है इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन को टच भी नहीं करना है जो क्वेश्चन ज़्यादा आपको समझ में नहीं आ रहे हैं वहाँ पे। तो वहाँ से जो है चीज़ों को थोड़ा समझिएगा, फिर आंसर कीजिएगा, क्योंकि इस लेवल पे जाने का मतलब है कि आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। और अगर आप इसका एग्ज़ाम दे रहे हैं और आपका रिज़ल्ट अगर चाहिए और चाहते हैं कि आप पटना जैसे शहर में जाके सचिवालय सहायक के पद पर बैठें, तो ये नंबर ऑफ़ क्वेश्चन जो है 140 से 135 का एक्यूरेसी में ही रखिएगा, तब जाके जो है आपको वहाँ पे पोस्ट मिल पाएगा। अन्यथा और भी पोस्ट है यहाँ पे जो कि जिन पदों के लिए आप अगर स्कोर 125 तक भी लेकर आएँ तो आपको सीट तो मिलेगी, लेकिन यहाँ से और आपका मेधा सूची बनने वाला है। तो इसको थोड़ा सा टारगेट लेके चलिएगा कि ये 135 से 140 के बीच का एक्यूरेसी रखिएगा, तो आपका जो है रास्ता और आसान हो जाएगा पटना सचिवालय सहायक जाने का। फिलहाल इसके लिए तो ऑल द बेस्ट है, गुड लक है आप सभी को, और अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए। और हो सके तो आके क्वेश्चन का लेवल बताइएगा आप लोग। हमारे जो व्हाट्सअप नंबर दिए हुए हमने अबाउट वाले सेक्शन में है, वहाँ से जाके जो है आप लोग मैसेज भी कर सकते हैं कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए हैं जो भी छात्र एग्जाम दे रहे हैं। और जितने लोग हमारे ग्रुप में जुड़े हुए हैं टेलीग्राम पे, उनमें से अगर कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं तो प्लीज़ वहाँ कमेंट करके बताइएगा ज़रूर, क्योंकि वहाँ पे डेली हम लोग जो है आपके लिए करंट अफेयर का सिनारियो भी चला रहे थे, जो कि सुबह आठ बजे हो रहा था। और फिर उसके अलावा जो है आपको जो है प्रैक्टिस सेट दे रहे थे, जो कि आपको ग्यारह बजे दिया जा रहा था टेलीग्राम पे। तो अभी भी वहाँ पे ये सारी चीज़ें चल रही हैं, क्योंकि आगे आने वाले आगामी आपके बिहार के एग्ज़ाम दरोगा भी है, बीपीएससी भी है, तो आप लोग भी यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में इस टेस्ट प्रैक्टिस में शामिल हो सकते हैं। फिलहाल आज हम बात करेंगे दोस्तों एक ऐसी बहाली की प्रक्रिया की जिसको लेकर यहाँ पर अब छात्रों के बीच में जो है तैयारी का माहौल बनेगा। क्योंकि अब जो है यहाँ पर देखिए ये जो आंकड़ा है ना सवा आठ लाख का, ये अलग-अलग पेपर में आपको देखने को मिलेगा। कहीं आपको आठ लाख से ऊपर साढ़े आठ लाख के लगभग जो है, जो है छात्रों के आवेदन की बात कही जा रही है, कहीं जो है सवा आठ लाख की बात कही जा रही है, कहीं आठ लाख की बात कही जा रही है, तो कहीं सात साढ़े सात लाख की बात भी कही जा रही है। लेकिन आप लोग जो है इस आंकड़ों पे ना जाएँ, क्योंकि अगर आप एक ऑन एन एवरेज देखेंगे तो मान के चलिएगा कि लगभग जो है आपका जो है छात्रों का आवेदन जो है वो आठ लाख के आसपास है यहाँ पे। ये ऑन एन एवरेज मान के चलिएगा। इनमें से भी जो आपके कंपेटिटर होंगे, वो मात्र अगर हम बात करें तो एक से दो लाख ही ऐसे छात्र होंगे जो कि आपके कंपटीटर होंगे। आप जो जिनके साथ आप कंपटीशन में बैठ पाएँगे अच्छे से तैयारी करके जो तैयारी कर रहे हैं। बाकी के लोग जो फॉर्म भरे हैं, देखिए मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि सभी लोग यहाँ पे आ, आ, बेकार हैं, पर एक से दो लाख ऐसे छात्र होंगे आपके कंपटीशन में जो कि आपको टक्कर देंगे, सेम नंबर लाने वाले, है ना। लगभग लगभग आप दोनों, आप लोगों का जो है ना सेम नंबर आएगा और वहाँ पे आपका पॉइंट में जाके, क्योंकि इतने लोगों का लगभग सिलेक्शन होना है, एक लाख सत्तर हज़ार की वैकेंसी है लगभग, तो इतने ही लोगों का सिलेक्शन होना है, तो इतने ही लोग जो है ना आपके पॉइंट पॉइंट नंबर से आगे पीछे होंगे यहाँ पे। तो अब आपको अपनी रणनीति बनानी है पहली चीज़ तो यहाँ पे। और इसके पहले जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है, सिलेक्शन प्रोसीजर जो है इसका शिक्षक बहाली का, उसके रूल को समझिए, है ना, कि आखिर हमें कितना स्कोर करें, कितना हम लोग यहाँ पे अच्छा से नंबर ऑफ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें कि हमारा सिलेक्शन हो जाए और हम इस एक से दो लाख लोगों के बीच में आ जाएं, तभी तो आप एक लाख सत्तर हज़ार की बहाली की प्रक्रिया में जो है आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो फिलहाल इसके गणित को समझते हैं। चलिए कितने विद्यालयों में क्या कंपटीशन है वो पहले जानते हैं, उसके बाद हम नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बताएंगे और उसकी रणनीति के ऊपर भी एक अलग से वीडियो जरूर बना के देंगे आप लोगों को। तो देखिए जैसा कि ये हिंदुस्तान खबर का न्यूज़ है, यहाँ पे सवा आठ लाख की आंकड़ा दिया गया है। शिक्षक की नियुक्ति को लेकर यहाँ पे आवेदन की प्रक्रिया शनिवार को समाप्त हो गई है और आपको बता दें कि करीब आठ लाख दस हज़ार चार सौ सोलह अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, तो ये इनका सवा आठ लाख है, ठीक है। अब वहीं पर रजिस्ट्रेशन करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या आठ लाख तिरसठ हज़ार है, यानी कि साढ़े आठ लाख से भी ऊपर जो है छात्र रजिस्ट्रेशन किए हैं, लेकिन बहुत सारे लोग पेमेंट नहीं किए हैं। तो पेमेंट नहीं किए तो उनका जो फॉर्म है वो तो अधूरा माना जाएगा। उम्मीदवार जो है शनिवार को रात बारह बजे तक आवेदन किए हैं और लगभग सवा आठ लाख के करीब ये आंकड़ा पहुंचा है इनके मुताबिक। तो ये जो है आंकड़ा, इसको देखने के बाद जो है आप अगर सोच रहे होंगे कि चलो सवा आठ लाख ही अगर लोग हैं, मान लीजिए आठ लाख ही लोग अगर फॉर्म भरे हैं, तो मेरा कंपटीशन एक लाख सत्तर हज़ार में जो है आसान हो गया। तो नहीं, ये आपकी गलत फहमी है, क्योंकि आयोग पहले ही यहाँ पे क्लियर कर चुका है कि जो आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा, जो कट ऑफ डिसाइड होगा, मतलब कि जो कट ऑफ सिनारियो को पार करेगा उसी का चयन करेंगे। मैं उसके ऊपर भी आऊँगा, एक न्यूज़ अपडेट किया गया यहाँ पे दैनिक जागरण की तरफ से। आपको बता दें दोस्तों कि यहाँ पे पाँचवीं कक्षा से लेकर आ, कक्षा के लिए सात लाख अड़तालीस हज़ार नौ सौ आवेदन आए हैं। उनमें आवेदकों की संख्या और जो है बढ़ेगी। वहीं एक से पाँचवीं के लिए लगभग अस्सी हज़ार सीटें हैं।
है ना। कुल मिलाकर देखा जाए तो सबसे अधिक प्रतिस्पर्धा जो है कक्षा एक से पाँच के लिए ही होगी, क्योंकि यहाँ पे अन्य राज्यों के छात्र भी आवेदन किए हैं। सीटेट जिन्होंने आवेदन किया है, सीटेट वाले छात्र, बीएड वाले छात्र, वो एक से पाँच वाले में बाहर के स्टूडेंट भी हैं यहाँ पे। दूसरी चीज़, यहाँ पे कक्षा नौ से दस की जो वैकेंसी है और ग्यारह से वो बारह की वैकेंसी है, यानी कि माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में जो बहाली की प्रक्रिया है, इसमें सिर्फ और सिर्फ बिहार के छात्र ही आपके कंपटीटर हैं, क्योंकि यहाँ पे मांगा गया है एस टी ई टी और एस टी ई टी में छात्र उतने मिल नहीं पाए हैं सरकार को, आयोग को यहाँ पे कि जो आवेदन कर सकें। इसलिए कल भी मैंने एक न्यूज़ अपडेट करके आपको दिया था, उसमें बताया था हमने कि जो आपका ये जो प्रोसीजर है, इस प्रोसीजर में एस टी ई टी अगले छः महीने के अंदर जो है फिर से लिया जाएगा और फिर से बहाली की प्रक्रिया निकाली जाएगी। तो आने वाले छः महीना या कह लें अगले साल ही 2024 में एक बार फिर से शिक्षक की बहाली की प्रक्रिया निकाली जाएगी, लेकिन उससे पहले ये एग्ज़ाम आपका ले लिया जाएगा। तो आप अगर छात्र शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं तो बिहार का एस टी ई टी देना मत छोड़िएगा। जी हाँ, चूँकि इसी के आधार पे जो है माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में आप शिक्षक बन सकेंगे। और सरकार को सबसे ज़्यादा यहाँ पे शिक्षकों की ज़रूरत है साइंस वाले सेक्शन में, अंग्रेजी वाले सेक्शन में और मैथमेटिक्स वाले सेक्शन में और बायोलॉजी वाले सेक्शन में भी। तो यहाँ पे अगर आप लोग चाहते हैं कि शिक्षक बने, संस्कृत वाला भी सेक्शन है यहाँ पे, जहाँ पे कम लोगों ने आवेदन किया है, कॉमर्स का सेक्शन है जहाँ पे कम लोगों ने यहाँ पे आवेदन किया, तो आप अगर उन छात्रों में अगर आपका शिक्षक हैं, आपके पास बीएड है, तो आप लोग इसका एग्ज़ाम जरूर दीजिएगा, इसको छोड़िएगा मत, ठीक है। ये तो जानकारी आपको दी गई है। अब लेकिन एक चीज़ और समझ लीजिएगा यहाँ पर कि जो प्राथमिकी के लिए आवेदन किए हैं छात्र यहाँ पे टोटल, चूँकि यहीं पे कंपटीशन है, मैंने क्या बोला आपको, कंपटीशन यहीं पे है। प्राथमिकी में नौ दावेदार होंगे एक सीट पर, ये ध्यान में रखिएगा। तो कंपटीशन तो कम है, बहुत कम है, एक सीट पे नौ लोगों का ही फाइट है। जहाँ पे आप बिहार की परीक्षाओं की अगर बात करेंगे तो हर समय एग्जाम पे देखते होंगे कि एक सीट पे दो दो सौ, तीन तीन सौ लोगों का फाइट होता है, लेकिन यहाँ पे तो सिर्फ नौ दावेदार हैं। माध्यमिक स्कूल की बात करें तो मात्र दो दावेदार हैं, और ग्यारहवीं बारहवीं की बात करेंगे तो उसमें तो सीट ही कम, मतलब आवेदक ही कम है, आवेदक ही कम है, सीट ज़्यादा है। तो क्या सिलेक्शन आप ही का हो जाएगा, ऐसा मानते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं होगा, ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पे निर्धारित किया जाएगा कट ऑफ। कट ऑफ से कम अंक होने पर रिक्त रहेंगे पद, यहाँ पे साफ साफ बातें कह दी गई हैं। उच्च माध्यमिक में पद के बराबर आवेदन नहीं मिले हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि सभी अभ्यर्थियों का चयन हो जाएगा। सचिव रविभूषण ने बताया कि सभी श्रेणी के लिए न्यूनतम अर्हता निर्धारित है, कट ऑफ से कम अंक लाइएगा तो आप जो है रिक्तियों के शामिल नहीं हो पाएंगे, इसमें बहाली की प्रक्रिया में नहीं आ पाएंगे। आपका एग्जाम है दोस्तों देखिए 24 से 27 अगस्त के बीच में।
तो आपको अपना कट ऑफ के ऊपर अब ध्यान देना है, रणनीति बनाइए। जी हाँ, यहाँ पे स्ट्रेटजी बनाइए कि हमें कैसे पढ़ें कि हमारा जो सिलेक्शन है और यहाँ पे सिलेक्शन हो जाए। और अगर आप चाहते हैं कि इसके लिए हम लोग वीडियो बनाएँ कि सिलेक्शन कैसे लिया जाए, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, उसकी स्ट्रेटजी बताई जाएगी, कौन-कौन से वो टॉपिक पढ़ना है आपको कि जहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा उठाकर एग्जाम में पूछे जाएँगे, स्ट्रेटजी बताई जाएगी, बुक बताया जाएगा, कौन-कौन से बुक फॉलो करने होंगे ताकि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वहाँ से आप टच कर सके। तो इसके ऊपर वीडियो ज़रूर बनाएँगे, लेकिन आपकी कमेंट आने चाहिए। जी हाँ, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ये भी बताइएगा कि आप किस ज़िले से हैं और आप जो है कहाँ से तैयारी कर रहे हैं। तो फिलहाल दोस्तों आपको बता दें कि 24 से 27 अगस्त तक इसका परीक्षा है। परीक्षा की तिथि एक सप्ताह के अंदर यहाँ पे जारी कर दीजिएगा, आपका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया जाएगा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यही लिख दी गई है दोस्तों कि कट ऑफ आप पार नहीं करेंगे तो आपका चयन नहीं कर पाएगा यहाँ आयोग। चूँकि देखिए प्राथमिकी अगर विद्यालयों की बात करें तो उन्यासी हज़ार करीब करीब सीट है यहाँ पे, उन्यासी हज़ार नौ सौ तैंतालीस मान के चलिए कि ये जो सीट है आपका ये अस्सी हज़ार सीट है, ठीक है, ये मान के चलिएगा। अब अस्सी हज़ार के लिए सबसे ज़्यादा कंपटीशन आपको यहाँ देखा गया है, सात लाख अड़तालीस हज़ार लगभग छात्रों ने यहाँ पे आवेदन किया है। अब ये सात लाख अड़तालीस हज़ार लोगों ने आवेदन किया है तो यहीं पे कंपटीशन टफ हुआ है और हर एक सीट के लिए नौ दावेदार आपके मिले, फिर भी ये संख्या कम है। अब आपको मेहनत करना है कि आपका जो है कट ऑफ सिनारियो में या क्वालिफाई सिनारियो में आप एंट्री कर सकें। वहीं पे माध्यमिक जो कि कक्षा नौ से दस की वैकेंसी है, यहाँ पे बत्तीस हज़ार नौ सौ सोलह। अब इस बहाली की प्रक्रिया में मात्र यहाँ पे पैंसठ हज़ार ही लोग आ पाए हैं आवेदन करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे एक क्राइटेरिया रखा गया था बिहार सरकार के द्वारा, एस टी ई टी आपका पास होना चाहिए पेपर वन, तो एस टी ई टी देने वाले छात्र ही कम है जी, तो यहाँ पे और इसको उत्तीर्ण करने वाले छात्र बहुत कम थे, इसलिए यहाँ पे एस टी ई टी जो है आपका उत्तीर्णता नहीं होने के चलते आप लोग यहाँ पे सीटों की संख्या में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। नहीं तो बिहार में कंप्यूटर साइंस के टीचर कम है क्या, बिहार में आप साइंस के टीचर कम है क्या, संस्कृत के कम है क्या, मैथ के कम है क्या? बहुत सारे लोग ग्रेजुएट करके बैठे हुए हैं, लेकिन वो जो है एस टी ई टी ही पास नहीं कर पाए हैं। बहुत लोगों के पास तो बी एड कंप्लीट नहीं था। तो अभी आपके पास समय है, छः महीने का समय है या साल भर का समय है, उस बीच में तैयारी कीजिए एस टी ई टी के लिए और अच्छे से पास कीजिए, क्योंकि अगला एग्जाम 2024 में होने वाला है, नवंबर दिसंबर में उसके नोटिफिकेशन आ जाएँगे। तो ये जानकारी है। उच्च माध्यमिक के लिए यहाँ पर दोस्तों संतावन हज़ार जहाँ सीट था, मात्र चालीस हज़ार ही यहाँ पे आपको आवेदन मिल पाए हैं। तो आयोग जो है इससे तो इसीलिए यहाँ पे आयोग ने एक अपडेट भी दिया था बीच में कि हम अदर स्टेट के छात्रों को यहाँ पे बुला रहे हैं आवेदन करने को लेकर।
लेकिन अदर स्टेट से भी छात्र बहुत कम आए हैं, उसका भी आंकड़ा आपको एक से दो घंटे में मिल जाएगा, जिसका अपडेट हम अपने चैनल पे देंगे। लेकिन एक आंकड़ा यहाँ पर हमारे सामने आया हुआ था। अगर बात करें अन्य राज्य के छात्रों को लेकर यहाँ पे, तो कुल आंकड़ा अभी तक जो है ना चौंतीस सौ से ऊपर जा चुका था और लगभग यहाँ पे टोटल अगर हम बात कर लें तो इस बार जो जो फॉर्म भरने का लास्ट डेट था तब तक जो है यहाँ पर अन्य राज्यों के छात्र जो है लगभग आठ से सात हज़ार, सात से आठ हज़ार जो है छात्रों की संख्या यहाँ पे आ चुकी है। तो अब यहाँ पे जो लोग यहाँ पे सेलेक्ट हो रहे हैं इन सभी परीक्षाओं को लेकर, वो अपनी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि फॉर्म भरने का डेट भी खत्म हो चुका है। और जल्द से जल्द आप लोग कमेंट करके बताइए यहाँ पे कि क्या आप चाहते हैं इसकी स्ट्रेटजी बुक मटेरियल के लिए, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपकी अपनी क्या राय है इसके ऊपर भी ज़रूर कमेंट कीजिएगा। जय हिंद।